Hey guys welcome to my channel. तो स्वागत है आपका इस यूट्यूब चैनल में। गाइस हम दोबारा से खेल रहे हैं Minecraft. तो गाइस आज हम करने वाले वेदर बॉस के लिए प्रिपरेशन गाइस, क्योंकि यार फाइट लेने वाले हम वेदर बॉस से गाइस अगले एपिसोड में, क्योंकि यार हमें पता है एक एपिसोड में फाइट और प्रिपरेशन करना पॉसिबल नहीं होता है, मतलब वीडियो लंबी हो जाती है, क्योंकि 30 या 35 मिनट्स की वीडियो हो जाती है जो कि आपको पसंद नहीं आती ज़्यादा मिनट की, ठीक है। इसलिए आज प्रिपरेशन करके 10-15 मिनट की वीडियो होगी, जरूर देखिए। अगर आपको फाइट लेने तो मैं बताऊंगा उसके लिए क्या क्या चीज़ जरूरी होती है, क्योंकि बहुत खतरनाक होता है गाइस वेदर बॉस। ड्रैगन से मैं बोलता हूँ, Minecraft में जो सबसे खतरनाक मॉब है ना वही है वेदर बॉस, जो कि काफ़ी डैमेज देता है और काफ़ी डेंजर होता है। उसके लिए हमें काफ़ी सारे एन्चेंटमेंट की ज़रूरत होती है, तो आज वही करने वाले हैं। और साथ ही साथ मैंने एक रेड भी की थी, शायद दो रेड किए थे, क्योंकि यार मैं विलेजर आउटपोस्ट की तरफ जाके आया था। आउटपोस्ट के मुझे कोऑर्डिनेट्स पता है और वहाँ पे अनलिमिटेड विलेजर स्पॉन होते रहते हैं, तो मैं रेड करते रहता और मुझे एमरल्ड मिलते रहते हैं गाइस। ये देखो, और मुझे देख सकते हो मेरी एक्सपी भी कितनी 45 हो चुकी है, क्योंकि दो रेड से मुझे काफ़ी एक्सपी मिली है। और मैं ऐसे ही मॉब्स मारता रहा क्योंकि मुझे प्रिपरेशन करनी थी इसलिए। तो अभी पेपर्स और ले लेते हैं और शुगर केन भी मेरे बड़े होंगे, तो उससे पहले खाना भी ले लो क्योंकि खाना भी ख़त्म हो गया है, तो मैंने पक्का नहीं रखा था। चलो सही है। तो यार मेरे को लगता है मेरे को यार ऑटोमेटिक एक मतलब बोल सकते हो चिकन फार्म वगैरह बनाना पड़ेगा, तो बनाएंगे यार। बट यार मेरे को बहुत एक्साइटेड थी कि वेदर बॉस से फाइट लेने की, तो उसके लिए हम प्रिपरेशन करने वाले हैं। तो यार मैं सोच रहा हूँ इस शॉर्ट को भी ले लेता हूँ साथ में, इसको नहीं, एक गोल्डन शॉर्ट लेते हैं। और एक हमारे जो हमें क्या करना है, साथ ही साथ हमें जाना है नेदर के अंदर, ताकि मेरे पास एक या दो स्कल होंगे शायद, बट या तीन स्कल की ज़रूरत होती है वेदर स्कल, तभी हम स्पॉन कर सकते हैं उसको। मैंने शॉर्ट लिए ना, तो चलो शॉर्ट तो लिए। अभी चलते हैं हमारे तरफ। सबसे पहले मेरे को विलेजर से ट्रेडिंग करनी पड़ेगी, क्योंकि वही सबसे इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यार कैटोग्राफर वगैरह है। और देखते हैं कुछ दे पाते या नहीं। मैंने विलेज की तरफ दो तीन विलेजर ट्रांसफ़र कर दिए थे, बट जो हमारे पास पहला विलेजर हॉल है ना, वहाँ पे मैंने एक, आ, रखे जो लैंड मतलब बोल सकते हो लाइब्रेरी नहीं रखे, क्योंकि उससे हम मुझे लाइब्रेरी से मिल सकते हैं बहुत सारी चीज़ें, बुक्स वगैरह हो। देखते हैं शुगर केन कितने हुए, और काफ़ी सही काम कर रहा है शुगर केन भी। तो यार इसके कारण ये बोल सकता हूँ कि मुझे काफ़ी ओ गाइस बढ़िया यार, क्या देख रहा हूँ, कितने सारे मिल रहे हैं मुझे, मैं सरप्राइज हो गया, लिटरली बता रहा हूँ क्या मिले। मतलब यार मैं मैक्सिमम टाइम तो Minecraft में गुजारा है दो तीन दिन से, क्योंकि यार मुझे बहुत ही इंपॉर्टेंट काम कर रहे हैं वेदर बॉस के साथ फाइट लेने, इसलिए ये जब भी हम ऑनलाइन आते हैं ना शुगर केन बढ़ना स्टार्ट हो जाते हैं और बेसिकली हम काट देते हैं उसको और हमें पेपर मिल सकते हैं। तो पेपर बना लेते हैं सबसे पहले, मैं अपने पेपर बनाने, तो देख लेते हैं कितने बन पाते हैं, जितने बन सकते हैं उतने बना देते हैं यार। यहाँ पे हमें एक एक टैप करना पड़ता है, तो चलो यार बना देते हैं कितने बन सकते हैं। तो यार गाइस तबाही बनाई हमने, कितने सारे पेपर्स बन गए यार, मैं मतलब यकीन नहीं कर पा रहा हूँ। तो चलो यार काफ़ी सारे पेपर तो बन गए, दो शुगर केन बचे अभी और अंदर शुगर केन है, बट यार बस चलते हैं अभी देखते हैं। और मुझे साथ साथ बुक्स भी चाहिए, क्योंकि मैं जब ट्रेडिंग करूँगा तो मुझे बुक भी देनी पड़ती है उनको, तभी हमें वो दे सकते हैं। तो सबसे पहले बुक लेके आते हैं जो कि मेरे उस वाले घर में होगी जहाँ पे मेरी लाइब्रेरी है, और वहाँ से मुझे कुछ अच्छे एन्चेंटमेंट मिल सकते हैं गाइस, देखना पड़ेगा। प्रोटेक्शन की ज़रूरत होती है गाइस, मैं बोलूँ ना वेदर बॉस के साथ। हमारे पास डायमंड तो है यार, इतने भी है, मतलब इतने ज़्यादा नहीं है, कम है। तो यार मैं बना सकता हूँ पूरे आर्मर मतलब बोल सकते हैं, बट यार मेरे पास एक चेस्ट प्लेट मैंने बना के रखी है, क्योंकि मेरे को चेस्ट प्लेट की तो काफ़ी ज़रूरत है। और देख सकते हो मैंने नीचे अंदर आर्मर स्टैंड भी रखे हैं, जो कि लुक में काफ़ी सही लगते हैं इसलिए रखे।
तो ये देखो मेरे पास एक चेस्ट प्लेट मैंने बना के रखी है, जो कि एक नॉर्मल बोल सकते हैं हमारे पास डायमंड की है। अभी देख सकते हैं बाकी के पार्ट बना सकते हैं या नहीं, मैं भी बना सकेंगे, बट यार थोड़ा डायमंड को संभाल के यूज़ करें क्योंकि बाद में मिलेंगे नहीं मिलेंगे। तो यार ये बुक ले लेते हैं क्योंकि वहाँ पे अगर कुछ हमें एंचेंट वगैरह मिल गया तो काफ़ी सही चीज़ हो जाएगी। और ये हमारे पास बुक्स कौन से, इम्पेलिंग है, नॉक बैक, यार इसकी तो कोई ज़रूरत नहीं है नॉर्मली ये बुक तो यार इतने इंपॉर्टेंट बुक्स तो नहीं। अभी सीधा हमारे पास विलेजर की तरफ जाके अच्छे से ट्रेडिंग कर पाए। और मेरा खाना तो लिया है ना, यस बराबर है, मैं खाना ढूंढ रहा था किधर गया। और मेरे पास और एमरल्ड होंगे, मुझे ढूंढने पड़ेंगे क्योंकि यार मुझे काफ़ी सारे एमरल्ड की ज़रूरत पड़ने वाली, क्योंकि मैं काफ़ी बुक लेने वाला होगा इस। और ये जो मैंने विलेजर रहना है ये बिल्कुल यार नल्ले, इनके पास कुछ भी बुक अच्छे नहीं दे रहे, क्या ही बोले यार इनकी। मेरे को लगा यार इनसे मुझे फ़ायदा होगा। और चलो एक्सपी फार्म में भी थोड़े बहुत मॉब दिख रहे हैं, तो यार एक्सपी फार्म भी काफ़ी सही काम कर रहा है, तो ये तो करता रहेगा, उसकी कोई टेंशन की बात नहीं है। तो चलो भाई अभी सीधा चलते हैं नाइट होने से पहले। तो चलो भाई सीधा चलते हैं नाइट होने से पहले। और गाइस मुझे यहाँ पे बीज भी दिख रहे हैं यार, बहुत बढ़िया चीज़ हो गई। बट यार मैं अभी इनको ऐसा नहीं ले सकता, इनके लिए बोन फायर वगैरह की जरूरत है, नहीं तो ये मुझे काट काट कर काफ़ी ख़राब कर देते हैं। और काफ़ी बीज है यहाँ पे, बहुत बढ़िया यार। यहाँ पे बी का बिहेव है, मतलब देख सकते हो उनका घर है, तो कोई नहीं बाद में कर लेंगे, हमारे घर के नज़दीक ही है। इनकी जो यूज़ होता है फार्मिंग के लिए काफ़ी यूज़ होता है, और साथ ही साथ आप डेकोरेशन के लिए यूज़ कर सकते हो, बाकी कुछ नहीं है इसका यूज़। और हनी का यूज़ जैसे कि हम मिल्क की तरह कर सकते हैं, तो यार वो तो करेंगे बाद में। तो चलो अभी चलते हैं हमारे पास इस हॉल के अंदर। आपको पता है इस हॉल में हमारे पास विलेजर है, तो देखते हैं यार मैंने मेरे फेवरेट विलेजर रखे इसके अंदर, जो कि मुझे काफ़ी सारी चीज़ें देने वाली है। तो चलो अंदर तो आ गए, अभी देखते हैं चार ही विलेजर है शायद, जो कि बिल्कुल लाइब्रेरी है। तो चलो इससे ट्रेडिंग कर लेते हैं और देखते हैं क्या दे रहे हैं। ये बुक दे रहा है गाइस मुझे लूटिंग टू की यार, जिसकी कोई ज़रूरत नहीं है मुझे, लूटिंग टू नहीं चाहिए, मुझे एमरल्ड चाहिए। तो एमरल्ड ले लेते हैं फटाफट इससे, ये ट्वेंटी फोर में दे रहा है ना, तो इससे फटाफट ले लेते हैं। तो यार इसने तो बंद कर दिया, अभी लाइब्रेरियन टू लेवल का हो गया। अभी मेरे पास देख लेता हूँ एमरल्ड कितने हो गए, थर्टी एट ही हो गए। इससे कर लेते थोड़ी बहुत ट्रेडिंग। इसी तरह हमें ट्रेडिंग करनी होती है। इसमें देखो ये कौन सी बुक दे रहा है, फर्स्ट वर्कर, मतलब ये लगता है मुझे यार शायद ये कुछ अलग टाइप के लिए बुक होती होगी, शायद ये मतलब मैग्मा ब्लॉक के ऊपर चढ़ने के लिए होती होगी शायद मे बी, बट यार इसकी कोई ज़रूरत नहीं है अभी हमें। बट इससे ट्रेडिंग कर लेते हैं ताकि हमें एमरल्ड मिल सके। ये बार बार हमें यहाँ पे टैप क्यों करना पड़ रहा है क्या यार, चौबीस के बदले एक एमरल्ड दे रहा है यार, मतलब क्या ही बोले इनकी। ख़त्म हो गए मेरे पास के पेजेस। तो यार मेरे पास के पेजेस तो ख़त्म हो गए, बट ये इसके हाथ से कुछ लिक्विड निकल रहा है, देखते हैं इसके शरीर से क्या हो रहा है, ये इसका इफेक्ट हो रहा है, लगता है लेवल टू अनलॉक हुई है। ये क्या है, शार्पनेस फाइव यार तबाही गाइस, क्या चाहिए गाइस, बहुत बढ़िया। शार्पनेस फाइव की बुक दे रहा है गाइस, बहुत बढ़िया। इसी बात पर लाइक हो गया वीडियो को, इसकी बहुत ज़रूरत है। मेरे पास स्माइट थी बट शार्पनेस फाइव बहुत ही बढ़िया होती है, तो स्माइट फाइव के बदले हम शार्पनेस फाइव ले सकते हैं, वो भी काफ़ी सही होते हैं, तो ले लेते हैं गाइस, तो बहुत बढ़िया। तो एक ही चाहिए, तो एक बार देख लेता हूँ यार देखने में कैसे लगते हैं। तो शार्पनेस फाइव इसमें भी हम किसमें डालने वाले, एक डायमंड के स्वॉर्ड के अंदर ही डालने वाले। तो अभी तू क्या दे रहा है भाई, तू देखा, तो इसके पास आते, अब इससे भी थोड़ी ट्रेडिंग कर लेते हैं, पर पेजेस नहीं है मेरे पास।
तो यार ये कौन सी बुक दे रहा है? ये प्रोटेक्शन फोर की दे रहा है तो मुझे इसको भी लेना पड़ेगा। तो सबसे पहले मुझे फटाफट और ट्रेडिंग करनी पड़ेगी, जो कि मेरे मेरे पास अंदर और है तो मुझे फटाफट और ट्रेडिंग करके लेके आना पड़ेगा। तो चलते हैं अभी मेरे पास, देखते हैं थोड़े बहुत और एमरल्ड होंगे मेरे पास तो चेक कर लेते हैं फटाफट जाके, और थोड़े से और ट्रेडिंग करके मैं लेके आता हूँ, क्योंकि मुझे उसकी भी बुक चाहिए। तो ले लेते हैं उससे जितनी भी हो सके बुक ले लेते हैं प्रोटेक्शन फोर की। तो चल तो चलो गाइज़ मैं वहाँ से पेपर बना के लेके आया और मेरे को थोड़े एमरल्ड मेरे चेस्ट में से मिले। और गाइज़ ये सब एमरल्ड लेके हाथ में खड़े बोल रहे मेरे से ट्रेड करो, मेरे से ट्रेड करो। बहुत खुश हो रहे गाइज़ मेरे को लगता है इनकी खुशी दुगना हो रही है। बट यार मैं जब इनका हीरो ऑफ़ विलेज रहता ना तो मुझे थोड़ा सस्ते में दे देते। बट यार आपके पास अगर पेजेस है ना, इससे बहुत सारी ट्रेडिंग कर सकते हो। और ये बुक दे रहा है गाइज़ मुझे। इसने देखो पेपर के प्राइस बढ़ा दिए यार, क्या बात कर रहे हो इसने यार। तो इससे मुझे दे रहा है गाइज़ ये। हमारे पास सत्रह एमरल्ड के बदले ये दे रहा है हमें बुक्स तो बुक्स है लूटिंग टू नहीं चाहिए यार लूटिंग टू की बुक नहीं चाहिए भाई। सॉरी भाई, हमें दूसरी बुक चाहिए, इससे देखते हैं यार, ये थोड़ा सी चीज़ दे दे कुछ अच्छी। ये दे रहा है प्रोटेक्शन फोर गाइस तो यही ले सकते हैं प्रोटेक्शन फाइव की हम उम्मीद नहीं कर सकते, वो नहीं मिलेगा मेरे को लगता है। और ये दूसरी बुक मल्टी शॉट की है, ये नहीं चाहिए। तो हम लेते हैं प्रोटेक्शन फोर की बुक चलो यार, कोई नहीं, यही मिल रही है तो यही लेंगे। तो एक ही मिल गई गाइस मुझे दो तीन लगाने पड़ेंगे। तो चलो और थोड़ी ट्रेडिंग कर लेते हैं। तो गाइज़ मैं वहाँ से आ गया और मेरे को लगता है मैंने ये जो प्रोटेक्शन है, ये चुभी ये ले लिया मतलब इसका कोई यूज़ ही नहीं है गाइज़ तो ये प्रोजेक्टाइल प्रोटेक्शन है यार, मेरे को लगा प्रोटेक्शन वाली बुक है यार, मेरे को लगता है मैंने चुबू से ट्रेडिंग कर दी यार। मेरे साथ इतना बैड सीन कभी नहीं हुआ यार, पहले टाइम इतना बैड सीन हुआ है। और ये साले विलेजर तो कुछ दे नहीं रहे हैं। अभी चलो यार कोई नहीं, मुझे लगता है मुझे जो एंचेंटमेंट टेबल है वहाँ पे देखना पड़ेगा कोई अगर एंचेंटमेंट मिल रही है नहीं। और शार्पनेस बोल रहा हूँ शार्पनेस फाइव मिल गया एक अच्छी चीज़ हो गई। तो यार चलो इसमें एक डायमंड की पिकैक्स बना सॉरी पिकैक्स ही बोल रहा हूँ, एक शॉर्ट बना लेते हैं और उसमें ये डाल देते हैं और लूटिंग टू वगैरह के एक ले लेंगे या फायर एस्पेक्ट लगा देंगे। सबसे पहले एक बना लेते हैं एक शॉर्ट तो डायमंड तो ठीक ठाक है यार हमारे पास बट यार इससे मैं खोना नहीं चाहता मतलब बोल सकते हो जब तक मेंडिंग ना हो। चलो यार बना लेंगे वेदर बॉस से फाइट लेनी है तो मुझे बनानी पड़ेगी। चलो कोई नहीं, और एक शॉर्ट बना लेते हैं। चलो सही है, अब इसको एंचांट कर लेते हैं हमारे एनविल के अंदर। तो यार तो चलो यार ये कौन सी है? अरे किसमें डाल रहा हूँ मैं? ये रही हमारे पास शार्पनेस फाइव जो कि काफ़ी सही होती है गाइस उसको एंचांट कर लेते हैं। और थर्टी का डैमेज होगा गाइस थर्टी का इन दोनों में कंपेयर करें, अभी मैं कंपेयर कर लेता हूँ। जो मेरे पास पहले की एक स्वॉर्ड है, ये रही, जो कि मेरे पास स्माइट फोर की है, जो कि मैंने मतलब यार बहुत पहले एपिसोड में बनाई थी, अगर आपने मेरा वीडियो नहीं देखा तो चैनल पर जाकर देख लेना। ये भी काफ़ी सही थी बट इसका डैमेज उसके डैमेज से कंपेयर करें तो देख लेते हैं कौन सा डैमेज ज़्यादा है। तो हमारे पास शार्पनेस फाइव ही सही है तो शार्पनेस फाइव को यूज़ करेंगे। अभी चलते यार नाइट हो रही है क्या नहीं है, चलो। साथ साथ मुझे डायमंड भी लेने पड़ेंगे, थोड़े बहुत यार बनाने पड़ेंगे आर्मर्स, क्योंकि उसके सिवा तो मैं कुछ कर नहीं सकता। और चलो एक काम और कर लेते हैं, हमारे पास एप्पल एक होना चाहिए, उस एप्पल को हम क्या कर लेते हैं, गोल्डन एन्चेंटेड एप्पल में कन्वर्ट कर देते हैं गाइस। तो सबसे पहले मुझे एप्पल ढूंढना पड़ेगा, तो होगा शायद यार मैंने जब पेड़ काटे थे ना, आपको एप्पल पेड़ से मिल जाता है, मेरे पास दो तीन एप्पल थे और जब विलेज को भी एक्सप्लोर किया तब भी मुझे मिले थे, तो ढूंढना पड़ेगा किस साइड एप्पल है।
तो यार चलो यार गोल्डन एन्चेंटेड एप्पल की रेसिपी देख लेते हैं यार। बट यार मेरे को लगता है वो रिमूव कर दी है शायद रेसिपी, मेरे को याद आ रही है। जहाँ तक मैं जानता हूँ गाइस, जब यार जीरो पॉइंट मतलब वन पॉइंट फोर्टी का जो अपडेट था उसमें हम गोल्डन ब्लॉक को जब रखते थे ना तब हमें मिल जाता था। बट यार अभी देख लेते हैं एक बार ट्राई करके। तो दो एप्पल तो मेरे पास है और ब्लॉक भी है यार मेरे पास। बट यार मैं मेरे को ऐसा क्यों लग रहा है मेरे साथ गलत सीन होने वाला है। एक बार देख लेता हूँ, गोल्डन एप्पल डाल के एप्पल डाल देता हूँ। ओ गाइज यार क्या गलत सीन हो गया, गोल्डन एन्चेंटेड एप्पल हम बना ही नहीं सकते यार इस अपडेट के बाद। बहुत यार बहुत डिस्कसिंग सी चीज़ हो गई है। तो यार मुझे ढूंढना ही पड़ेगा गाइज। मुझे कमेंट में ज़रूर बताइए कि मुझे कहाँ पे मिल सकता है गोल्डन एन्चेंटेड एप्पल। बना तो नहीं सकते गाइज, अगर आपके पास 1.60 का ही वर्जन है, अगर आप बना पा रहे हो तो मुझे बता दीजिए कि इसको किस तरह से बताते हैं, कमेंट में बताइए। मेरे को तो लगता है यार नहीं बना पाएंगे क्योंकि यार मेरा भी वर्जन लेटेस्ट ही है, या शायद, अ, जीरो पॉइंट मेरा वन पॉइंट सिक्सटी वर्जन है, थोड़ा बहुत चेंज हो सकता है मे बी। बट यार अगर आपको पता है इसकी रेसिपी तो बताइए यार। तो यार क्या करे यार, बहुत बैड सीन हो गया। तो यार चलो यार एमरल्ड भी काफ़ी सारे हमारे पास है, तो यार इसकी कोई ज़रूरत तो नहीं है अभी हमें। अंदर रख लो एमरल्ड को, तो यार इस म्यूजिक डिस्क के अंदर रख लेते हैं। तो चलो ये एमरल्ड अंदर आ गए। तो अभी गाइज अभी हमें बनाने हैं गाइज स्पेल्स। तो स्पेल के लिए मुझे ज़रूरत पड़ने वाली गाइज, अभी हमारे पास गोल्ड एन्चेंटेड एप्पल तो नहीं है तो भूल जाओ। तो घास टीयर जो कि हम बना सकते हैं, घास टीयर को यूज़ करके हम पोशन ऑफ रीजनरेशन बना सकते हैं जो कि काफ़ी ज़रूरी होती है। तो यार यहाँ पे ब्लेज रॉड वगैरह है, घास टीयर मेरे पास चलो दो है क्योंकि हमने नेदर एक्सप्लोर किया तब हमें मिले थे। और ब्लेज रॉड तो उस साइड हो गए, चलो सही है। रेड स्टोन, रेड स्टोन की भी ज़रूरत पड़ने वाली है क्योंकि हमें उसकी टाइमिंग बढ़ानी होती है रेड स्टोन से। तो चलो 64 है। तो चलो यार ये सामान तो हमें ले लिया, हमें अभी स्पेलिंग करनी पड़ेगी क्योंकि यार वो ज़रूरी है। और एक बकेट पानी की भी ले लेना पड़ेगा क्योंकि पानी भी ज़रूरी है वहाँ पे। तो आयरन किधर गया हमारे पास, तो यहाँ पे बकेट्स, चलो यार मिल्क की बकेट है, 5 बकेट ले लेते और देखते। और गाइस एक आर्मर भी बनाना है, मैंने सबसे पहले डायमंड तो लिए या नहीं देख ले तो डायमंड नहीं लिए। सो उसमें प्रोटेक्शन 4 वगैरह देख लेते हैं क्या मिल पाता है। अभी चलो ये ले लो जितने हो सके अभी करना है। आज सब प्रिपरेशन कर डालेंगे गाइस। अगर आप सोचोगे यार मैं वेदर बॉस के फाइट के दिन ये प्रिपरेशन करता हूँ तो मेरा कितना टाइम खराब हो जाता ना गाइस, इसलिए प्रिपरेशन के लिए एक दे दिया है क्योंकि प्रिपरेशन करने में काफ़ी ज़रूरी होता है। क्योंकि यार वो वेदर बॉस है जो कि सादा सादा मॉब नहीं बोल सकते, बहुत डेंजर मॉब होता है वो, उससे इतनी फटती है ना बेसिकली ड्रैगन से उतनी नहीं फटती इतनी उससे फटती है बेसिकली बोले तो। तो चलो यार यहाँ पे देख लेते हैं, मैं सोच रहा हूँ यहाँ का ही आर्मर उठा लूँ। तो यार क्या उठा रहा है बार बार। तो चलो यार सॉर्ड आ गई हमारे हाथ में शायद, हमें इसका आर्मर चाहिए। तो चलो आर्मर आ गया, अभी देख लेते हैं यहाँ पे। यार दे दे यार कुछ तो सही चीज़ दे दे। चलो प्रोटेक्शन 4 दे रहा है गाइस, चलो सही है। 5 से तो मतलब बोल सकते हैं 5 तो नहीं मिल रहा है। तो चलो यार इससे हमें संतुष्टि करनी पड़ेगी। चलो यार ठीक है, एक्सपी भी यूज़ कर लेनी पड़ेगी क्योंकि एक्सपी को हम इस तरह से बर्बाद नहीं होने दे सकते। तो चलो कर लेते। तो चलो प्रोटेक्शन 4, तो चलो सही है, प्रोटेक्शन 4 मिल गया हमें। अभी और देखते हैं कुछ बना पाते हैं या नहीं। सबसे पहले इसको हम यहाँ पे लगा देंगे, जब हमें टाइम होगा तभी हम इसका यूज़ करने वाले हैं, जब हमारे पास वेदर फाइट, वेदर बॉस के साथ फाइट होने वाली है उसी टाइम पे। और हमारे पास दो सॉर्ड है, बहुत पावरफुल सॉर्ड्स है।
तो अभी चलते हैं हमारे पास स्पेल की तरफ, स्पेल बनाने हैं। तो वाटर भी ले लेते हैं, वहाँ से हम से वाटर ले लेंगे। और लेपिश मैं यहाँ पे लेके आया गलती से, तो यार बहुत गलती हो रही है, चलो कोई नहीं। यहाँ से वाटर ले लेते हैं क्योंकि मुझे स्पेल बनाने। इसमें एक बॉटल डाल के देख लेते यार इसमें चला गया है क्या? चलो पानी है, भर गया है शायद बारिश की वजह से। मेरे को मेरे को लगा यार बारिश हुई नहीं होगी, बट चलो हो जाती है Minecraft में बारिश, हमें पता नहीं होता जब हम काम करते हैं। तो बकेट्स को रख लो अंदर। तो यार चलो अभी क्या काम करना है हमें, सबसे पहले स्पेल बनाने। तो बॉटल्स तो मेरे पास है, तो चलो बॉटल्स की कोई कमी नहीं है। तो सिक्स बॉटल्स है, इसको भर के लेके आते हैं बाहर से। लैपिश भी रख दो यार, लैपिश क्या काम का है। और भाई लोग तुमको भूख लगी होगी यार, क्या करे यार, मैं आज बहुत बिजी हूँ क्योंकि वेदर से फाइट लेने के लिए मुझे काम करना है। तो सिक्स बॉटल भर लेते हैं, तीन स्पेल तो भर गए मेरे, मतलब सिक्स हो गए। अभी हम बनाने वाले ऑकवर्ड पोर्शन सबसे पहले। तो इसमें शायद एक ऑकवर्ड पोर्शन होगी वाटर ब्रीदिंग के, इसको निकाल दो, ये रख दो नॉर्मली। नेदर वॉट्स जो काम की चीज़ें नहीं वो मैं रख देता हूँ। वाटर ब्रीदिंग की पोर्शन किधर गई, इसको अंदर रख देते हैं। तो मेरे को लगता है मैं उस घर में भूल गया गया हूँ, तो मुझे उससे उस घर से लेके आने पड़ेंगे नेदर वॉट्स। तो मैं फटाफट उस घर से लेके आ जाता हूँ नेदर। तो चलो गाइज मैं वहाँ से नेदर वॉट्स लेके आ गया हूँ। उस घर, उस वाले घर में मैंने रख दिया था यार, क्या ही कर देता हूँ मैं। तो यार ये हमारे पास नॉर्मल वाटर बॉटल है, इसमें सबसे पहले नेदर what डाल देते हैं। तो नेदर वॉट्स किस गया, तो चलो इसमें डाल दिया हमने नेदर वॉट्स। अभी देख लेते हैं, वेट कर देते इसका ऑकवर्ड पोर्शन होने का। और नाइट भी हो रही है शायद बाहर, तो चलो सो लेते हैं एक बार, शायद नाइट हो रही है, चलो हो रही है, तो सो लेते हैं इसको, अभी फटाफट वेट कर लेते होने का उसका। तो गाइस जैसे कि मैंने बताया, हमने अगर उसके अंदर जो घास की टीयर होती है वो डाला तो हमारे पास पोशन ऑफ रीजनरेशन बन जाती है, जो कि काफ़ी से होते हैं। गोल्डन एन्चेंटेड एप्पल तो नहीं है हमारे पास। अगर मुझे आप कल के कल कमेंट में बता दोगे कि इसको किस तरह से गोल्डन एन्चेंटेड एप्पल मैं बना सकता हूँ, मेरे को तो लगता है बना तो नहीं सकते क्योंकि ये अपडेट से रिमूव कर दिया है। जहाँ तक मैं जानता हूँ गोल्डन मतलब ब्लॉक से ही बना सकते थे, बट यार मैं इसे कहाँ से फाइंड कर सकता हूँ ये बताओ ये मुझे कमेंट में। तो नहीं तो हमें यही बनाने पड़ेंगे, पोशन ऑफ रीजनरेशन और पोशन ऑफ स्ट्रेंथ, ये दो ही बनाएंगे। तो देख लेते हैं बना बन पाया या नहीं। तो चलो बन तो गया है, ऑकवर्ड पोशन बन गई है। अब इसके अंदर हम डालेंगे सबसे पहले घास टीयर। तो चलो यार घास टीयर डाल देते हैं। तो अब इससे बन जाएंगे हमें पोशन ऑफ रीजनरेशन जो कि कम मिनट की होगी, बट इसके अंदर हम डालेंगे रेड स्टोन, जिससे हमें थोड़े मिनट एक्स्ट्रा मिल जाएंगे। तो चलो, और अगर मुझे इसकी लेवल बढ़ाने हैं तो ग्लो स्टोन यूज़ कर सकते हैं, बट लेवल इंपॉर्टेंट होते हैं, बट यार टाइमिंग थोड़ा इंपॉर्टेंट ज़्यादा होता है। यार बहुत मन कर रहा है, बहुत बढ़िया शॉर्ट सही है। तो चलो वेट कर लेते हैं यार, हो जा भाई जल्दी। मेरे को लगता है दो ब्रूइंग स्टैंड बनाने पड़ेंगे। तो चलो ये बन गए। तो यार सिर्फ फोर्टी फाइव सेकंड के बने, वो कोई नहीं बढ़ा। हम इसके अंदर अभी डालने वाले हैं हमारे पास रेड स्टोन।
तो चलो इसके अंदर अभी डालते हैं हमारा रेड स्टोन। तो चलो इसके अंदर रेड स्टोन डाल दिया, अभी इसका टाइमिंग बढ़ेगा सिर्फ। जो बचा हुआ घास टीयर है उसको अंदर रख देंगे। तो जो घास टीयर है उसकी भी ज़रूरत पड़ती है बार बार बाद में। तो चलो इससे बना होगा। तो चलो थोड़ा टाइम रह गया है, देख लेते ये बना है पोशन ऑफ रीजनरेशन, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो चलो ये बन गया, दो मिनट का बना है। तो चलो तीन से काम हो जाएगा, उसे हम बहुत जल्दी मार देंगे। इसे निकाल लेते हैं। अभी फिर से थोड़े से बॉटल रख देते हैं अंदर, कि पोशन ऑफ स्ट्रेंथ भी बनाने हैं हमें। तो पोशन ऑफ स्ट्रेंथ के लिए हमें सबसे पहले चाहिए ऑकवर्ड पोशन बना लो। ये बहुत मेरे इन्वेंट्री में बहुत सामान हो गया है राइज, मुझे सामान निकालना पड़ेगा सबसे पहले। ये रख देते हैं क्योंकि जब हमें उस टाइम फाइट लेनी है उसी टाइम लेंगे, मतलब अगले एपिसोड में। डायमंड की एक बोल लेता हूँ, एक लेग बना देता हूँ, बोल सकते हो पैंट बना लेता हूँ। तो देखते हैं आर्मर में यार एक पैंट बना लो यार, कितने डायमंड खर्च हो रहे हैं गाइस मेरे को बता, मेरे को सही में बोल रहे हो बनाने का मन नहीं कर रहा है इसको, बट यार बनानी पड़ेंगी, प्रोटेक्शन के लिए ज़रूरी है। तो चलो यार अभी देख लेता हूँ, डायमंड साथ ही बचे, अभी कुछ नहीं बनाएंगे, हेलमेट वगैरह उसका यूज़ करेंगे क्योंकि यार वो बहुत रिस्क हो जाएगा। सात डायमंड तो मैं इससे लॉस कर दूंगा, वो तो मैं नहीं चाहता हूँ गाइस। तो चलो इसको बनने देते हैं, ये बन गया है। चलो इसके अंदर अभी डालना है हमें, इसका रीजनरेशन बनाना है गाइस, सॉरी इसको हमें स्ट्रेंथ बनाना है। तो स्ट्रेंथ के लिए ब्लेज पाउडर लेना पड़ेगा, तो ब्लेज पाउडर बना लो। तो ब्लेज पाउडर बना लेते हैं। तो चलो दो की ही बस ज़रूरत पड़ने वाली है, तो इसके अंदर डाल देते हैं ब्लेज पाउडर। तो चलो इससे बन जाएगा। तो वेट कर देते हैं। और उस पैंट में भी कुछ एन्चांटमेंट वगैरह डाल देते हैं, अगर मुझे वहाँ से प्रोटेक्शन नहीं मिला तो ये जो प्रोजेक्टाइल प्रोटेक्शन है वही डाल देंगे। तो क्या ही करें अभी, बट पैंट डायमंड की ज़रूरत थी इसलिए हमने उसको बना ली। तो यार बन जा। तो यार चलो वेट, चलो बन गया ये, ये बनाएगा इस तीन मिनट का, बट हमें चाहिए थोड़ा सा और मिनट इंक्रीज कर लेते हैं। तो सबसे पहले क्या कर लेते हैं इसका, तो मैं सोच रहा हूँ इसमें रेड स्टोन डालने के बजाय ग्लो स्टोन डालूंगा। तो चलो इसको ग्लो स्टोन डाल के बाद में इसकी हेल्थ एन्चेंट कर लेंगे, क्योंकि तीन तीन मिनट की काफ़ी सही हो जाएगी। तो चलो उसको बाद में कर लूँगा मैं, तो कोई नहीं। अभी सबसे पहले चलते हैं इस लेगिंग के अंदर कुछ एन्चेंट वगैरह। तो गाइस लगभग हमारा प्रिपरेशन तो हो ही गया है कंप्लीट, अभी बोल सकते हो। इतना तो हमने मतलब इतना बहुत बढ़िया प्रिपरेशन तो नहीं किया। चलो यार वो बहुत डेंजर होता है गाइस, वो पूरा तहस नहस कर देता है। तो चलो एक बार बना लेते हैं इसको, देखते हैं क्या दे रहा है। फायर प्रोटेक्शन दे रहा है, प्रोजेक्टाइल प्रोटेक्शन, और ये प्रोटेक्शन यार क्या ख़राब सी चीज़ दे रहा है। सबसे पहले तो कुछ मिल नहीं रहा है, तो इसके अंदर हम डालेंगे फायर प्रोटेक्शन नहीं, हमारे पास जो प्रोजेक्टाइल प्रोटेक्शन है उसको ही डाल देते हैं। अभी क्या ही बोले, क्या कर सकते हैं, जो मिलता है चलो डाल दो। तो चलो चार एक्स भी मिल गई, तो हमारे पास ये भी काफ़ी सही हो गई। इसकी हेल्थ पर वगैरह देख लो। तो ये प्रोजेक्टाइल प्रोटेक्शन की, तो चलो ये हमारे पास ठीक ठाक तो हो गए। बाकी मैं थोड़े बहुत एन्चांटमेंट वगैरह कर लेता हूँ और हमें नेदर के अंदर जाके उनकी भी तो चलो गाइस फाइनली मैंने बना तो लिए नॉर्मल सामान बट मुझे दो स्कल और चाहिए क्योंकि मेरे को तीन वेदर स्कल की ज़रूरत होती है वेदर बॉस बनाने के एक मेरे को मिल गया था बट यार अभी लेने जाने वाले और वो भी वो खतरनाक शॉट लेके जाने वाले जो कि हमारे पास स्माइट फोर की और लूटिंग थ्री की मिली हुई है। स्माइट फोर से वेदर के ऊपर काफ़ी इफेक्ट होता है अच्छा और लूटिंग थ्री के जैसे मिलने के चांसेस थोड़े ज़्यादा है। तो चलते हैं अभी सीधा वेदर नेदर के अंदर और फिर उसको लेके आ जाते तभी हमारा प्रिपरेशन खत्म हो जाएगा कंप्लीटली तो अभी चलते हैं सीधा नेदर के अंदर। तो चलो चले। तो चलो गाइस बाहर तो आ गए अभी नेदर से हम। तो अभी चलते हैं सीधा। अभी मैं मिलता हूँ आपको जिस जगह पे हमारे पास नेदर फोर्ट्रेस था, आपने देखा होगा, अगर आपने मेरे प्रीवियस एपिसोड नहीं देखे जिसमें हमने नेदर फोर्ट्रेस को ढूंढा था, उसको एक्सप्लोर किया था तो देख लेना चैनल पे जाके, काफ़ी मज़ा आया था उसमें। तो अभी चलते सीधा उस साइड और शेडर भी मैं ऑफ कर देता हूँ, क्योंकि शेडर की वजह से बहुत ही बेकार दिखता है और नाइट भी काफ़ी दिखती है। तो चलते अभी उसी साइड और फिर आपको मिलता हूँ मैं। तो चलो गाइस फाइनली मैं यहाँ पे तो आ गए और देख सकते हो मैंने shader pack भी ऑफ कर दिया क्योंकि shader pack की वजह से मेरे को काफ़ी अंधेरा लग रहा था। और इससे मैं पहले भी आ चुका हूँ यहाँ पे बट यार मैंने मारे थे बट वहाँ पे मेरे पास लूटिंग की तलवार नहीं थी। उस टाइम की वजह से मेरे को यार स्कल नहीं मिले। और स्कल काफ़ी मतलब इतनी भी अच्छी चीज़ मतलब रेयर चीज़ थोड़ी बहुत है ही। तो चलते सीधा आगे। यहाँ पे ही हो सकते हैं वेदर स्कल देखना पड़ेगा यार, वो बहुत ही बेकार मारते हैं, उनका हेड डैमेज होता है, काफ़ी खतरनाक पॉइजन देता है। तो मुझे संभाल के चलना पड़ेगा। तो गाइज़ मुझे ऊपर आवाज़ आ रहा है। तो यार चलो थोड़ा ऊपर जाके उनको लालच देते। ओ guys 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 milk पीना पड़ेगा मुझे यार, काफ़ी खतरनाक डैमेज दिया उसने। तो चलो यार भागो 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 थोड़ा साइड को आ जाओ। क्या यार टूट पड़े मेरे मेरे पे पूरे सारे। काफ़ी गलत सीन हो गया था यार, मैं कितने मुश्किल से बचा मेरे को मालूम नहीं गाइस। मिल्क ने बचा लिया, नहीं तो मैं चला जाता था अभी। क्या यार गलत सीन हो गया था। तो चलो थोड़ा हेल्थ बढ़ने का वेट करते हैं। यहाँ पे वो मेरे को पता है, इससे मारेंगे इसको। यार इससे हमें शॉर्ट मिली, स्कल तो नहीं मिला है, बट यार स्कल क्यों नहीं दे रहे हो? लूटिंग थ्री की शॉर्ट है हमारे पास। देखो उस साइड गाइस, यहाँ पे बहुत सारे। इधर आजा भाई, क्या कर रहा है? तो चलो इसको मार दिया, यहाँ से मिला या नहीं? यार इससे कोल मिला है। यार स्कल क्यों नहीं मिल रहा है मेरे को यार इनसे? लूटिंग टू थ्री की तलवार है फिर भी यार। ये चेस्ट मैंने चेक कर चुका हूँ, फिर भी एक बार देख लूँ। गोल्ड है और आर्मर है कहीं ले लो, डायमंड का आर्मर है। तो गाइज यार फाइनली मैंने इसको पूरा तो चेक कर लिया यार, साला एक स्केलेटन नहीं है अंदर यार, क्या हो रहा है ये समझ नहीं आ रहा मेरे को। वो एक बार इतने सारे आए और बाद में तो पूरे चले गए। यहाँ पे क्या है, चलो इस साइड देखते हैं, बाहर ही देखना पड़ेगा। और बाहर बहुत खतरा हो सकता है गाइस, बहुत बहुत मॉन्स्टर है बाहर, देख सकते हो कितने सारे मॉन्स्टर है। थोड़ा लेफ्ट साइड में चल के देख लेते हैं। तो इस साइड में एक रास्ता है, देख लेते हैं क्या है। और सामने वेदर स्केलेटन है गाइस। ओ भाई इधर आजा, इधर आजा यार, एक तो भी स्केलेटन दे दो यार, तुम क्या कर रहे हो? ए यार वो किस साइड गिर गया, मेरे को उसको एरो से मारना नहीं था, बट उनको बुलाए तो कैसे, क्योंकि वो यहाँ पे दो है, उनको बुलाने की कोशिश करते हैं गाइस इस साइड।
अरे यार मरे ही जा रहे हैं वो। तो चलो वो आ रहा है, एक आ रहा है। तो चलो इस, ओ गाइस बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया, इसे स्कल मिल गया गाइस। और देखना पड़ेगा कितने स्कल हो गए। तो चलो यही बात होती है गाइस, लूटिंग थ्री की सॉर्ड है। तो चलो यार थोड़ा सा मतलब बोल सकते हो काफ़ी। और इधर से वेदर स्केलेटन नहीं, ओ भाई इस कितने सारे स्कल है इधर, रुको इनको मारते। नॉर्मल स्केलेटन है इस साइड। हमारा एरो एक साधारण एरो नहीं है भाई, बहुत पावरफुल है, पावर फाइव है। तो चलो यार ये तो एक एक स्कल मिल गया होगा, एक बार देख लेना पड़ेगा मेरे को कितने स्कल हो गए, क्योंकि दिखते नहीं कभी कभी हम ऐसे ही इकट्ठा कर लेते। और रहा वेदर स्केलेटन, ओ भाई इधर आजा। तो ये भी मारा गया, इसके पास भी कुछ नहीं है। चलो इस साइड और देखते। और सामने ब्लेज का क्या है यार, ब्लेज स्पॉनर लगता है। तो चलो एक ब्लेज मर गया, तो चलो दूसरा भी गया। और यहाँ पे कितने सारे ब्लेज और गिरे, वो दोनों में फाइट, वेदर स्केलेटन जीत गया भाई, बहुत बढ़िया। इधर आ जा भाई, वेदर स्केलेटन मेरे पास आ जा, मेरे से फाइट ले ले। ओ भाई आ जा। तो चलो ये आ रहा है, इसको अभी, इसको अभी मारते, इससे भी दे देगा एक स्कल। तो इससे स्कल मिला या स्कल नहीं मिला। चलो और एक है, क्योंकि हमें इसको शॉर्ट से ही मारना पड़ेगा तभी हमारे पास चांसेस है। इससे क्या मिला यार, नहीं मिला क्या? चलो एक बार देख लूँ मेरे इन्वेंट्री में कितने हुए, क्या हुआ है। वहाँ पे स्पॉनर भी लग रहा है। तो दो स्कल हो गए गाइस, बहुत बढ़िया, दो स्कल मिल गए। चलो यार काफ़ी सही चीज़ हो गया। बट यार मैं चाहता हूँ अभी और ले लूँ, मेरे पास एक घर में है वो तो मुझे पता है, एक घर में नॉर्मली मेरे पास है। तू भी आजा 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 आजा, बहुत बढ़िया आजा। तो चलो इससे भी कुछ मिला या नहीं देखना पड़ेगा। यार ये खतरनाक है हमारी शॉर्ट, बट यार ये दे नहीं रहे, दो ही स्कल हो गए। वो ब्लेज क्या कर रहा है, इस ब्लेज की वाट लगाते हैं सबसे पहले। ये नेदर में लाने बहुत डर लगता है बेसिकली बात करूँ मुझे सच में यार, क्योंकि ये बहुत डेंजर मॉन्स्टर्स है यहाँ पे, खतरनाक। और यहाँ पे कितना सारा, और देखो ये स्पॉन होते रहते हैं, सामने से स्पॉनर है इसका। मेरे को लगता है मेरे को यहाँ पे आना चाहिए था, मैं चुप वहाँ पे घूम गया। इसको वहाँ पे जाके मारे क्या? तो चलो यार उसको वहाँ पे जाके मार लेते, मैं गिरूँ ना। तो चलो इससे कुछ मिला या नहीं देख लेना पड़ेगा मेरे को। तो चलो यार इस साइड आ जाते एक बार, और फिर देख लेते हैं कुछ इन्वेंट्री में कुछ होगा यार। तो दो ही स्कल, चलो यार कोई नहीं। ब्लेज और कितने मिले? ब्लेज और दो। तो चलो अभी सीधा जाएंगे हमारे घर की तरफ। अभी कुछ नहीं, हमारे पास घर में एक है स्कल, मैं आपको दिखाऊंगा किस चेस्ट में रखा है, क्योंकि वो काफ़ी मेरे को पता था बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है, मिलता नहीं है बाद में। तो चलो दो स्कल तो मिल गया, हमें दो ही की जरूरत थी, क्योंकि तीन ही हमें, तीन से ही हम बना सकते थे। यहाँ पे ब्लेज काफ़ी सारे घूम रहे, उनको हमने मार दिया, एक ही से मर रहा है। और घास, चलो ये भी गया, उसका घास टीयर नीचे गिरा होगा, मेरे को देखना पड़ेगा। और भाई तू कुछ तो करेगा नहीं ना भाई, तू नहीं करेगा कुछ, तू काफ़ी सही मार आदमी है। यहाँ पे कुछ नहीं है, हम जब एरो से मारेंगे ना तो वो मरते हैं, बट यार वो कुछ देते नहीं। कितने सारे मॉन्स्टर्स है यार यहाँ पे। तो चलो इसको तो आग फेंकने से पहले ही मार दिया।
सामने दो वेदर स्केलेटन है, उनको बुलाने की कोशिश करते। यार ये मर ही जा रहे। आजा आजा। तो चलो इसको मार दिया, बट इससे भी नहीं मिला यार। तो यार मुझे नहीं पता मेरे को ये दूसरा कहाँ से मिला। शायद पहले जब मैं मारा था ना तब मुझे मिला होगा, क्योंकि ये काफ़ी रेयर चीज़ है। मैं कितने बार मार रहा हूँ तब मुझे एक जगह से मिल रहा है। तो क्या एम करेगा भाई हम पे यार। कैसे गाइस Minecraft खेलते खेलते मेरा एम भी थोड़ा सही हो रहा है। वैसे यार ये क्या होता है, Minecraft की सेंसिटिविटी थोड़ी सी क्या करनी पड़ती है अच्छी सी, तभी होता है। तो चलो यहाँ पे काफ़ी सारे ब्लेजर और तो मिल रहे हैं वैसे यार, बट यार चलो यार अभी यहाँ पे एक्सपी इतनी सारी गिरी हुई है, तो चलो लेके चलते थे अभी सीधा हमारे घर की तरफ। अभी कुछ नहीं करेंगे, सामने एक ब्लेज है, ये अटैक करेगा हम पे, तो इसको मारते हैं। और ये आग उगल रहा है, तो आजा आजा। ओ यार क्या हो गया, ये गलत सीन गलत सीन गलत सीन। ये यार फायर लग गई, मेरे को निकलना पड़ेगा सबसे पहले कवर में। तो चलो थोड़ा चलो चलो चलो, कोई नहीं कोई नहीं, होता रहता है गाइस थोड़ा बहुत यार। वो घास ने अटैक कर दिया और मेरे को उसको मारने के नाद में ये हो गया। वो ये रही गाइस, निकल, क्या बकवास काम करो। घास टीयर मिल गया गाइस, बहुत बढ़िया, इससे हमें घास टीयर मिल गया। ऊपर चलते हैं सबसे पहले, तो इससे मुझे घास टीयर मिला है शायद। तो चलो यार अभी चलते सीधा हमारे घर की तरफ, अभी भागते जाएंगे, अभी रुकने नहीं वाले। और सामने कितने सारे ब्लेज है यार, ब्लेज कहीं भी आ जाते हैं यार। इस वेदर स्केलेटन को एक बार milk P low, milk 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 भाई बहुत बहुत खतरनाक डैमेज देते हैं ये। और सामने भी एक है, इसको भी मार लेते। तो चलो गाइज अभी कुछ नहीं, अभी सीधा जाएंगे हमारे घर की तरफ। तो चलो तो चलो गाइज फाइनली मैं यहाँ पे वापस तो आ गया हूँ हमारे वर्ल्ड में। मैंने बीच में इसलिए काट दिया क्योंकि यार बड़ा वीडियो हो रहा था बहुत, वहाँ से आने में टाइम लग रहा था, इसलिए मैंने फटाफट आ गया। और गाइज क्या करना है अभी हमें सीधा से हमारे पास दो स्कल तो हो गए गाइज। अभी हमारा प्रिपरेशन लगभग खत्म हो गया है। अगले एपिसोड में हम जबा के कूटने वाले वेदर को यार, उसको मतलब मारने की कोशिश करेंगे यार, वो बहुत खतरनाक होता है। मैं यहाँ पे तो बहुत ही मतलब बोल सकता हूँ बहुत बोल रहा हूँ, बट वो बहुत डेंजर होता है गाइज। तो यार चलो मारेंगे उसको, कोई नहीं। बस आप वीडियो को लाइक कीजिएगा, बहुत बढ़िया वीडियो रहा आज का। थोड़ा प्रिपरेशन के लिए टाइम दिया। हमारे पास दो वेदर स्केलेटन है और सोल सैंड भी ले लिया है मैंने शायद। तो चलो यार मेरे से तीन सोल सैंड हो गए हैं, तो देख लेते हैं। चलो काफ़ी सही सामान हो गया हमारे पास, और मेरे पास कुछ और भी हो गई सोल सैंड। सोल सैंड वैसे मैं लेके आ गया था। और यहाँ पे मेरे को वेदर स्केलेटन नहीं मिला है। कहाँ पे वेदर स्केल यार मैंने रखा था, शायद नेदर के इसमें सामान में होगा, एक बार देख लूँ मेरा नेदर का सामान कहाँ पे, इसमें देख लेता हूँ। यार यहाँ पे भी नहीं है, मेरे को कहाँ गया है यार, मैंने, मैंने देखा था हंड्रेड परसेंट मेरे को मालूम है था, यहाँ पे देख लेता हूँ। और गाइज ये देखो यार क्या गधे जैसी बातें कर रहा हूँ, मैंने इसको खोला था फिर भी मेरे को दिखा नहीं गई है। ये रहा हमारे पास तीसरा वेदर स्केलेटन, इसको हम यहाँ पे रख देंगे, इसको बाद में करेंगे हम अभी। तो गाइज यही थी आज की वीडियो। वीडियो पसंद आती है ना गाइज, वीडियो को लाइक जरूर कीजिए, अपने दोस्त के शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि हमारे जल्दी जल्दी वन के कंप्लीट हो जाए गाइज। और अच्छे अच्छे कमेंट करते रहिए गाइज। आपको Minecraft के अंदर कुछ भी क्वेश्चन हो तो मुझे पूछ सकते हो आप कमेंट में। और गाइज हमारे वर्ल्ड की डाउनलोड लिंक मैं इसलिए दे पा रहा हूँ क्योंकि यार मेरा जो वर्ल्ड है वो हमारे पास एप्लीकेशन में स्टोर हो गया है, तो यार देख लेंगे कुछ उसका जुगाड़ कर देगा, मैं दे दूंगा, टेंशन मत लो। तो गाइज लाइक करना है। तो मिलते हैं नेक्स्ट में गाइज, अगले वीडियो में हम बहुत बढ़िया करने वाले हैं, वेदर के साथ फाइट लेने वाले हैं। ओके तो मिलते हैं नेक्स्ट में guys, thank you for watching.